Hello everyone, welcome to KNOWLEDGE PLUS। इस वीडियो में हम इंडिया में जो भी यूनेस्को का World heritage sites है उसको देखने जा रहे हैं। आप लोगों को पता होगा यूनेस्को जो है कुछ खास खास लोकेशन को हर एक कंट्री में वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा देता है। तो इंडिया में कितना है और कौन-कौन है, किसको दर्जा कब मिला है, ये हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। और भी कई वीडियो आएंगे, ए, सारे जितना अड़तीस साइट है इंडिया में, अड़तीसों के लिए अलग-अलग वीडियो आएंगे। इसमें हम एक बार लिस्ट देख ले रहे हैं और ये देखते हैं कि क्या फ़ायदा होता है, कैसे मिलता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा, ये सब इसमें देखने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि यूनेस्को क्या है। यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. ये एक Un का स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसका क्या मकसद है, इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी, पॉवर्टी को इरेडिकेट करना, गरीबी को हटाना, sustainable development to the building of peace, दुनिया में शांति लाना, इंटरकल्चरल डायलॉग, एक देश दूसरे कल्चर का दूसरे देश के कल्चर को देखे समझे, ये बताना, और साइंस कल्चर कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन, ये सब एक कंट्री से दूसरे कंट्री में लाना, इसका मेन मकसद है, यूनेस्को का मकसद है। यूनेस्को जो है हर देश में एक लिस्ट जारी करता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। इससे क्या होता है, ये देखिए, ये यूनेस्को का लोगो है, ये Un का लोगो है और ये यूनेस्को का लोगो है। इसका फॉर्मेशन जो है चार नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था। इसका फॉर्मेशन फोर नवंबर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स को हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है पेरिस फ्रांस में है। जैसे पहले बता चुके हैं कि ये एक Un का स्पेशलाइज्ड बॉडी है और इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। इसके अलावे और भी इसके कई जगह क्लस्टर हेडक्वार्टर है, क्लस्टर ऑफिस है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जैसे दो तीन कंट्री को एक ग्रुप बना करके डिफरेंट जगह पे उसका एक ऑफिस बना दिया जाता है, ब्रांच टाइप का बोल सकते हैं। जैसे बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, इंडिया, मालदीव, इतना सारा जो कंट्री है इसके लिए न्यू दिल्ली में है। यानी न्यू दिल्ली में एक क्लस्टर ऑफिस है यूनेस्को का, जो किस किस कंट्री को सर्व करता है, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, इंडिया एंड मालदीव्स। इसमें टोटल वन नाइन्टी थ्री मेंबर है और इसके अलावा ग्यारह एसोसिएट मेंबर भी है। ये मेनली इसका हेडक्वार्टर जो है पेरिस फ्रांस में है, पहले ही बता चुके हैं। अब देखिए फ़ायदा क्या होता है, जैसे किसी साइट को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है तो इसमें क्या फ़ायदा होने वाला है, क्या खुशी वाली बात इसमें क्या है। हर कंट्री क्यों चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा उसके कंट्री में मिले। तो इसका मेन रीज़न है कि इससे इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज होता है। जैसे मान लीजिए कि आप ही किसी कंट्री में घूमने जाना चाहते हैं तो आप कहाँ कहाँ घूमेंगे, आप किसी से पता करेंगे कि हाँ उस कंट्री में क्या क्या घूमने वाली जगह है। तो यूनेस्को एक तरह से एक एडवाइस दे रही है उस हर आदमी को जो दूसरे कंट्री में घूमने जाना चाह रहा है, हर टूरिस्ट को एक एक एडवाइजरी है कि हाँ उस कंट्री में ये चीज़ फेमस है, ये यहाँ जाना चाहिए, ये इतना पुराना है, इसका ये खासियत है। तो सबसे पहला फ़ायदा क्या होता है कि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइजेशन मिलता है उसको। तो जैसा कि पहले बताया कि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जाता है, जैसे identity, the recognise sites get a new identity world over, दुनिया भर में उसको एक नया पहचान मिल जाता है। The status itself confirm about the outstanding and exceptional features of the listed site. UNESCO world heritage site का स्टेटस मिलना ही अपने आप में कंफर्म करता है कि वो एक्सेप्शनल है, आउटस्टैंडिंग है। नेक्स्ट है फंडिंग। इस लिस्ट में आने के बाद उसे एक इंटरनेशनल कम्युनिटी के द्वारा फंडिंग दिया जाता है। तो कंजर्वेशन के लिए, प्रोटेक्शन के लिए उसको इंटरनेशनली फंड किया जाता है। तो दूसरा फ़ायदा क्या होता है, फंडिंग। तीसरा टूरिज्म। जैसा कि पहले हम बताएं आपको कि जैसे कोई भी आदमी दूसरे कंट्री में घूमने जाएगा तो पता करेगा कि हाँ वहाँ क्या-क्या घूमने वाली चीज़ है, तो टूरिज्म इससे बढ़ता है। Once listed it brings international attention to the site. इस लिस्ट में आ जाने के बाद इंटरनेशनल अटेंशन इसको मिलता है और इससे इकोनॉमिक बेनिफिट होता है उस कंट्री को, वहाँ के लोकल पॉपुलेशन को। नेक्स्ट है प्रोटेक्शन ड्यूरिंग वार टाइम। जैसे एक कंट्री जब दूसरे कंट्री में युद्ध होता है, लड़ाई होते रहता है, तो इसके लिए एक जेनेवा कन्वेंशन है कि आप वहाँ का वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो भी है, वहाँ का जो हेरिटेज साइट है उसको आप डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। जैसे वर्ल्ड वार हो या फिर और किसी भी तरह का लड़ाई जब होता है तो एक प्रोटेक्शन मिलता है वार टाइम में, आप वहाँ के कल्चरल साइट पे हमला नहीं कर सकते हैं। उसके बाद है access to global project management resources as they will be more willing to participate with such project. इसका कहने का क्या मतलब हुआ कि ग्लोबली जो रिसोर्स मैनेजमेंट हो रहा है, जो प्रोजेक्ट जैसे डेवलपमेंट हो रहा है इंटरनेशनल, किसी भी जैसे taj mahal के आसपास में जो डेवलपमेंट हो रहा है या फिर किसी भी मोनूमेंट के आसपास जो डेवलपमेंट होता है, तो उसके लिए इंटरनेशनल जितने भी कॉन्ट्रैक्टर हैं वो जब भी ग्लोबल प्रोजेक्ट होगा उसमें ज़्यादा उसमें रुचि दिखाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे एक टूरिस्ट साइट बनने वाला है तो ज़्यादा उनको फ़ायदा होने वाला है। तो इस तरीके से उसको इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज मिलता है और भी कई तरह का फ़ायदा होता है। ये मैप है इंडिया का, इसमें बताया गया है कहाँ कहाँ जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है इंडिया में। जैसे इधर नॉर्थ ईस्ट में देख सकते हैं मानस है, Manas wildlife sanctuary, Kaziranga national park, Kanchenjunga national park, Darjeeling Himalayan railway, Nalanda, Bodhgaya, Khajuraho, Taj Mahal, Agra fort, Fatehpur Sikri, Keoladeo national park, फिर जयपुर है, जयपुर सिटी को मिला हुआ है। इधर यदि देखें तो Kalka Shimla railway line, great Himalayan national park, और भी इंडिया में टोटल 38 है। Hill forts of Rajasthan, Rani ki Vav, historical city of Ahmedabad, Ellora cave, Ajanta cave, और भी साउथ में भी है। वेस्टर्न घाट ही खुद अपने आप में एक है। महाबलीपुरम का जो टेम्पल है उसको मिला हुआ है, फिर चोल टेम्पल जो यहाँ पे उसको मिला हुआ है, Nilagiri माउंटेन रेलवे। तो इस तरह देख सकते हैं हर सेक्शन से इसमें लिया जाता है। नेचुरल भी होता है, मैनमेड भी होता है और मिक्स्ड भी होता है। जैसे कंचनजंगा जो है taj mahal मैनमेड हो गया, बाकी नेशनल पार्क जो है वो सब नेचुरल होता है। तो आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला इस लिस्ट में नाम है Ajanta केव का। Ajanta केव जो है महाराष्ट्र में स्थित है और इसको इंटरनेशनल रिकॉग्निशन यानी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब मिला था? 1983 में। ये किस लिए फेमस है? तो famous for Buddhist rock cut cave monuments. ये गुफा है, नाम से ही पता चल रहा है Ajanta केव, ये केव है, मेनली बुद्धिस्ट के लिए है। नेक्स्ट है Elora केव्स, इसको भी 1983 में ही दर्जा मिला था, ये भी महाराष्ट्र में ही है। और यहाँ बुद्धिस्ट के अलावा जैन और हिंदू टेम्पल भी है, ये भी गुफा है। नेक्स्ट आगरा फोर्ट, इसको भी 1983 में दर्जा मिला था, ये उत्तर प्रदेश में है। ये जो है मुगल एम्पायर का रेसिडेंस हुआ करता था, जब मुगल एम्पायर India में थी 1857 तक, तो उसके पहले जो है ये आगरा फोर्ट जो है रेसिडेंस का काम करता था। नेक्स्ट है taj mahal, इसको भी 1983 में मिला था, ये भी उत्तर प्रदेश में ही है। ये दुनिया के सेवन वंडर में से एक है, एक ऐसे भी बहुत फेमस है, आप भी जानते होंगे। शाहजहाँ के द्वारा इसको बनवाया गया था। नेक्स्ट है सन टेम्पल, उड़ीसा में कोणार्क का जो सन टेम्पल है, इसको 84 में, 1984 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। ये जो कलिंग आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। महाबली, महाबलीपुरम मोनूमेंट्स, जहाँ पे अभी मोदी और शी जिनपिंग का मुलाकात हुआ था कुछ दिन पहले, जो मीटिंग हुआ था second informal summit Indo China का। तो महाबलीपुरम मोनूमेंट्स ये तमिलनाडु में, इसको 1984 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। ये किस लिए फेमस है? तो ये भी रॉक कट टेम्पल के लिए फेमस है। यहाँ पे ए, पत्थर को काट करके मंदिर बनाया गया है, रथ बनाया गया है, पल्लव डायनेस्टी के द्वारा इसको बनाया गया था। नेक्स्ट है काजीरंगा नेशनल पार्क, यह असम में है, 1985 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। दुनिया में जितना भी वन हॉर्न राइनोसेरस है उसका टू बाई थ्री पॉपुलेशन इसी नेशनल पार्क में पाया जाता है। यही नहीं, दुनिया में जो टाइगर का डेंसिटी है, नंबर नहीं, यानी कि एक छोटे से एरिया में ज़्यादा टाइगर, मतलब एक वन किलोमीटर स्क्वायर एरिया में कितने टाइगर रहते हैं, यदि उस हिसाब से देखा जाए तो दुनिया में हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ टाइगर है। फिर एलिफेंट पाया जाता है और भी यहाँ पे कई तरह के पक्षी पाए जाते हैं। ये काफ़ी ब्यूटीफुल साइट है, काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है। केवलादेव नेशनल पार्क ये राजस्थान में है, इसको भी 1985 में दर्जा मिला था। ये किस लिए फेमस है? तो famous for man made wetland bird sanctuary, यहाँ पे पक्षी अभ्यारण्य है, वर्ल्ड सेंचुरी है। और साइबेरियन क्रेन यहाँ आते हैं। ऑर्निथोलॉजिस्ट के लिए हॉट मतलब काफ़ी ये पसंदीदा जगह है। ऑर्निथोलॉजिस्ट उनको बोलते हैं जो पक्षी के बारे में अध्ययन करते हैं। मानस नेशनल पार्क असम में है, 85 में इसको भी दर्जा मिला था। ये टाइगर रिजर्व के लिए फेमस है, famous for project tiger reserve, elephant reserve भी है और बायोस्फीयर रिजर्व भी है, Manas wild life sanctuary. Next है churches of convent of Goa. Goa के चर्चेज को भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है, ये 86 में मिला था। और रोम ऑफ द ओरिएंट के लिए फेमस है, यानी यहाँ बहुत सारे चर्च हैं। पुर्तगाली का शासन यहाँ बहुत दिन तक रहा है, इस कारण से बहुत सारे चर्च हैं यहाँ पे और उसी के लिए फेमस है। नेक्स्ट मॉन्यूमेंट्स ऑफ खजुराहो, ये मध्य प्रदेश में स्थित है और 1986 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। यहाँ हिंदू और जैन टेम्पल है। ये लगभग 175 किलोमीटर झांसी से पड़ता है। झांसी बहुत फेमस शहर है, शहर है और ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है। मॉन्यूमेंट्स ऑफ हम्पी, हम्पी का जो मॉन्यूमेंट्स है ये कर्नाटका में स्थित है, इसको 1986 में दर्जा मिला था। ये विजयनगर का कैपिटल हुआ करता था, विजयनगर एम्पायर का कैपिटल हुआ करता था हम्पी, तुंगभद्रा नदी के किनारे है। यहाँ विरूपाक्ष टेम्पल यहाँ का काफ़ी फेमस है। नेक्स्ट है फतेहपुर सीकरी, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, nineteen eighty nineteen eighty six में इसको दर्जा मिला था। और फतेहपुर सीकरी में मेनली चार मोन्यूमेंट को मिला करके दिया गया, ग्रुप बना करके दर्जा दिया गया है। जैसे पहला है जामा मस्जिद, बुलंद दरवाज़ा, पंचमहल, है ना, दीवाने खास, दीवाने आम, ये सब मिला करके फतेहपुर सीकरी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट एलिफेंटा केव्स, ये महाराष्ट्र में है, 1987 में इसको दर्जा मिला था। एक इसलिए फेमस है तो famous for Hindu and Buddhist caves, caves on island in Arabian Sea. Arabian Sea में एलिफेंटा केव्स है, जैसे यदि कोई मुंबई गए होंगे तो बता सकते हैं, ये समुद्र में है, थोड़ा नाव से या जहाँ से जाना पड़ता है। ग्रेट लिविंग चोल टेम्पल्स तमिलनाडु में है, 1987 में इसको दर्जा मिला था वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। ये चोल आर्किटेक्चर के लिए फेमस है, पेंटिंग के लिए, ब्रॉन्ज कास्टिंग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। पट्टाडकल मॉन्यूमेंट्स ये कर्नाटका में है, 1987 में इसको दर्जा मिला था। ये चालुक्य स्टाइल का आर्किटेक्चर है और इसमें नागर और द्रविडियन शैली दोनों तरह के मिक्सचर मिलते हैं, ब्लेंडेड फॉर्म है। नागर शैली यानी कि नॉर्थ इंडिया में जो मंदिर बनते हैं उसका जो स्टाइल है और साउथ इंडिया के द्रविड़ स्टाइल का मिक्सचर है। सुंदरबन नेशनल पार्क ये वेस्ट बंगाल में, इसको भी 1987 में दर्जा मिला था। ये biosphere reserve, largest estuary mangrove forest, ये यहाँ का मैंग्रोव दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव में आया गिना जाता है मैंग्रोव फॉरेस्ट में। बंगाल टाइगर के लिए फेमस है, क्रोकोडाइल के लिए फेमस है Sundarban national park. Nanda Devi and valley of flowers national park Uttarakhand का है, 1988 में इसको दर्जा मिला था। ये किस लिए फेमस है? तो ये स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है, ब्राउन बियर के लिए फेमस है, हिमालयन मोनल और भी कई तरह के जानवर पाए जाते हैं इसमें। मॉन्यूमेंट्स ऑफ बुद्धा, जो बुद्ध भगवान का जो मॉन्यूमेंट है, मॉन्यूमेंट्स ऑफ बुद्ध, सांची मध्य प्रदेश में है। 1989 में इसको दर्जा मिला था वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। मोनोलिथिक पिलर के लिए फेमस है। मोनोलिथिक पिलर मतलब एक ही पत्थर का जो पिलर है, मतलब कि पत्थर एक ही उसी काट को बनाया गया, ज्वाइंट नहीं है। यहाँ बहुत सारे मोनास्ट्रीज हैं क्योंकि बुद्धिस्ट साइट है, बुद्ध से रिलेटेड है। मौर्यन आर्किटेक्चर यहाँ पे है।
उसके आगे हुमा-, हुमायूं टॉम्ब, हुमायूं का जो मकबरा है न्यू दिल्ली में है, 1993 में इसको जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। और नेक्स्ट है Qutub minar और उसके आसपास जो भी मॉन्यूमेंट है उसको ग्रुप बना करके दिया गया है। 1993 में मिला है, दिल्ली में है अभी। इसमें क्या क्या शामिल है? Qutub minar है, अलाई दरवाज़ा है, अलाई मीनार है, कुतुबुल इस्लाम मॉस्क है, इल्तुतमिश का टॉम्ब है, आयरन पिलर है, ये सबको मिला करके वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। अब है mountain railway of Darjeeling, Kalka, Shimla and Nilgiri. Map में भी हम दिखाए थे। तो Darjeeling का जो माउंटेन है, Kalka का, Shimla और Nilagiri का, ये ट्रेन चलती है। ये वर्ल्ड हेरिटेज ट्रेन को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। काफ़ी फेमस ट्रेन है ये सब। और ये इसलिए वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया कि इस ट्रेन जहाँ जिस रास्ते से जाती है वो काफ़ी अच्छा अच्छा व्यू वहाँ पे देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा पहाड़, नदी, झरना ये सब देखने को मिलता है। तो इसलिए जो है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा 1999 में दिया जा दिया गया था। Darjeeling जो है वेस्ट बंगाल में है, Kalka Shimla जो है हिमाचल प्रदेश में आता है और Nilagiri तमिलनाडु में है। तो ये चारों को मिला करके एक साथ वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट है महाबोधि टेम्पल, ये बिहार में है। ये उसी जगह पे बनाया गया है जहाँ पे माना जाता है कि बुद्ध भगवान को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ये बुद्धिस्ट का एक तरह से ओरिजिन पॉइंट है, यहीं से बुद्धिस्ट स्टार्ट हुआ था, ऐसा बोल सकते हैं। नेक्स्ट है भीमबेटका रॉक शेल्टर, ये मध्य प्रदेश में है। भीमबेटका एक जगह का नाम है, वहाँ के पहाड़ में गुफा है, गुफा में बहुत सुंदर सुंदर पेंटिंग मिला था। 2003 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। और भीमबेटका का नाम जो है भीम के नाम पे पड़ा है, जो महाभारत में भीम थे उनके नाम पे पड़ा है। ऐसा माना जाता है कि वो यहीं पे बैठे रहते थे या फिर यहीं पे वो अपना रहते थे, इसलिए इसको भीमबेटका के नाम से जाना गया है, महाभारत के जो भीम थे। अब छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, ये जो बिल्डिंग है मुंबई का, मुंबई स्टेशन रेलवे स्टेशन का छत्रपति शिवाजी टर्मिनल बिल्डिंग जो है, उसको जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। ये महाराष्ट्र में है और ये दर्जा 2004 में उसको मिला था। यहाँ सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर भी है और एक गोथिक स्टाइल में बनाया गया है। नेक्स्ट है चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क, ये गुजरात में है, इसको 2004 में दर्जा मिला था। और ये कम्प्लीटली जो है कि यहाँ पे लिखा है कि the place is only complete unchanged Islamic pre Mughal city. क्या कह रहा है कि ये सिटी जो है मुगल के पहले जैसे थी उसी तरह से आज भी है, मतलब कि इसमें कोई चेंजिंग नहीं लाया गया है मुगलों के द्वारा। और स्टोन एज इरा से के लिए फेमस है, गुजरात में है चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क। हालांकि ये नेशनल पार्क को दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट है red fort. Red fort जो है न्यू दिल्ली में है, 2007 में इसको दर्जा मिला था वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। और उस जगह को पहले शाहजहानाबाद बोलते थे, जहाँ भी red fort है उसको शाहजहानाबाद बोलते थे। वहीं पे Moti masjid भी है। तो red fort कॉम्प्लेक्स को दर्जा मिला है, red fort को सिर्फ नहीं है। red fort कॉम्प्लेक्स में बहुत सारे मोन्यूमेंट आते हैं, तो जैसे उसमें जो है Moti masjid भी एक आता है, जंतर मंतर, जंतर मंतर जो राजस्थान में है, दिल्ली में भी एक है, लेकिन जो इस दर्जा जो मिला है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का वो राजस्थान वाले को है। 2010 में है मिला था उसको, और इसको बनवाया गया था महाराजा जय सिंह सेकंड। और ये ऑब्जर्वेटरी है और सबसे बड़ा ऑब्जर्वेटरी है अपने तरह का। नेक्स्ट है वेस्टर्न घाट, जो कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु और महाराष्ट्र, ये चार स्टेट में, हालांकि ये तो चार से ज़्यादा स्टेट में है, तमिलनाडु में भी है, छः स्टेट में आई थिंक है, गुजरात और गोवा इसमें नहीं दिया गया है। तो छः स्टेट में, लेकिन चार स्टेट में जो वेस्टर्न घाट का हिस्सा है उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। ये काफ़ी हॉटस्पॉट है। हॉटस्पॉट कहने का मतलब कि बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट है, यहाँ पे बहुत तरह तरह के जीव जंतु पाए जाते हैं। Hill fort of Rajasthan, Rajasthan के जितने भी हिल फोर्ट हैं, किला है वहाँ हर पहाड़ पे लगभग किला है, तो उसको कंबाइंड फॉर्म में 2013 में उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया। एक हिल फोर्ट जो है mainly Rajput military defence architecture के लिए बनाया गया था। राजपूत रूलर जो थे उनके द्वारा जो है डिफेंस पर्पस के लिए बनाया गया था। इसमें छः किला को शामिल किया गया, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, रणथंभौर, गागरौन, अम्बेर फोर्ट और जैसलमेर फोर्ट। नेक्स्ट है रानी की बाव। रानी की बाव जो है क्या है, कुआं है, स्टेपवेल है। कुआं जैसे नॉर्मल कुआं होता है उसमें पानी जो है ऐसे निकाला जाता है रस्सी से डाल करके, और स्टेपवेल क्या होता है, सीढ़ी नुमा कुआं होता है। आप सीढ़ी से पानी यदि नीचे वाले सीढ़ी पे है, नीचे है तो आप सीढ़ी से नीचे जा करके ले सकते हैं, ऊपर है तो ऊपर ही सीढ़ी है, मतलब कि समझ सकते हैं जैसे घाट टाइप का बना हुआ है, सीढ़ी रहता है। सौ रुपये के नोट पे इसका फोटो देख सकते हैं। अभी जो नया सौ रुपये का जो नोट आया है उस पर रानी की भाव ही दिया गया है। 2014 में इसको मिला था वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा। ये गुजरात में है। ये सोलंकी डायनेस्टी के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ये हिमाचल प्रदेश में है। 2014 में इसको जो है दर्जा मिला था वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। यहाँ पे कई तरह के स्पीसीज पाए जाते हैं, जैसे हिमालयन बियर, हिमालयन तहर, मस्क डियर। ये भी जो है बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, जैसे वेस्टर्न घाट था उसी तरह से ये भी बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। नेक्स्ट है Nalanda, ये जो है 2016 में इसको मिला था दर्जा वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। Nalanda जो है काफ़ी एंशियंट सिटी है और फेमस था यहाँ पे, नॉलेज के लिए फेमस था, कई बहुत सारे देश विदेश से लोग यहाँ पढ़ने आते थे। नेक्स्ट है कंचनजंगा नेशनल पार्क, सिक्किम में है और 2016 में इसको जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। नेशनल पार्क जो है फेमस किस लिए है, तो स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है। अब है architectural work of capital complex Chandigarh. Chandigarh का जो कैपिटल कॉम्प्लेक्स है वहाँ का जो आर्किटेक्चरल वर्क, वर्क है उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है। चंडीगढ़ काफ़ी मॉडर्न सिटी है, ये प्लान सिटी है, इसको प्लानिंग के तहत बनाया गया था आज़ादी के तुरंत बाद। काफ़ी सुंदर सिटी है, इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला है सोलह में, दो हज़ार सोलह में।
अब अहमदाबाद जो सिटी है उसको अपने आप में World heritage sites का दर्जा दिया गया है। अहमदाबाद जो सिटी है पूरे सिटी को, पूरे शहर को दिया गया है। ये 2017 में मिला था और ये इंडिया की तरफ से पहला शहर है जिसको World heritage sites का दर्जा दिया गया है। ये वर्ल्ड सिटी है, ये चारों तरफ से इसके दीवार बनाया गया है। और नेक्स्ट है विक्टोरियन गोथिक आर्ट डेको, ये मुंबई का है। ये चौरानवे बिल्डिंग का एक कलेक्शन है जो मुंबई के फोर्ट एरिया में मौजूद है। नेक्स्ट है पिंक सिटी जयपुर, ये दूसरा सिटी है इंडिया की तरफ से जिसको World heritage sites का दर्जा दिया गया है और ये हाल ही में मिला है, 2019 में मिला है। तो जयपुर जैसे पहले भी हम पढ़े थे हिल फोर्ट ऑफ राजस्थान, उसी तरह से जयपुर काफ़ी सुंदर शहर है, पिंक सिटी बोला जाता है वहाँ पे। यहाँ पे कई तरह के महल है और भी कई तरह के यहाँ पे हेरिटेज साइट है यहाँ पे, तो उसको कंबाइन फॉर्म में दिया गया है। जयपुर सिटी में जितने भी महल हैं सबको कंबाइन फॉर्म को पूरे सिटी को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दे दिया गया है। तो ये थे पूरे 38, सबके बारे में एक एक करके वीडियो लाया जाएगा। जैसे taj mahal के बारे में एक सिंगल वीडियो, Red fort के बारे में, Qutub minar के बारे में, और भी जो भी जितने भी 38 हैं सबके बारे में एक एक सिंगल सिंगल वीडियो आएगा इस चैनल पे, तो जुड़े रहिए इस चैनल से। हाँ, अब हमें ये बता देते हैं कि World heritage sites का दर्जा मिलने के लिए कैसे मिलता है, मतलब कि इसके लिए क्या-क्या करना पड़ता है, कौन यूनेस्को को रिक्वेस्ट करता है। तो इसके लिए क्या होता है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है, ministry of culture, union government, Indian government का एक लिस्ट तैयार करता है और उसको यूनेस्को को देता है कि हमारे यहाँ से ये चीज़ है जिसको हम चाहते हैं कि World heritage sites का दर्जा मिले। अब यूनेस्को की एक कमेटी होती है, पहले उसको जो है टेंटेटिव लिस्ट में डाला जाता है, टेंटेटिव यानी संभावित लिस्ट में डाला जाता है। और कोई भी जो मोनूमेंट है जिसको World heritage sites का दर्जा मिलने वाला है, मोनूमेंट हो या फिर कोई सिटी हो या कोई नेशनल पार्क हो, तो उसको कम से कम छः महीने तक टेंटेटिव लिस्ट में रहना पड़ता है। फिर टेंटेटिव लिस्ट पे जो है विचार किया जाता है और उसके लिए हर साल जो है एक बैठक होता है और उस मीटिंग में तय किया जाता है कि इस बार किसको किसको मिलने वाला है। जैसे अभी जो सबसे लेटेस्ट में जो इंडिया की तरफ से है आप देखे होंगे, जयपुर जो है 2019 में ही मिला है, एक मिनट, 2019 में ही मिला गया है, मिला है इसको पिंक सिटी जयपुर को। तो ये जो है इसके लिए मीटिंग हुआ था अजरबैजान के बाकू में। अजरबैजान एक कंट्री का नाम है और बाकू उसका कैपिटल है। तो वहाँ पे हुआ था forty third meeting of UNESCO world heritage committee. UNESCO का जो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है उसका तैंतालीसवां बैठक हुआ था अजरबैजान के बाकू में। बाकू अपने आप में एक वर्ल्ड हेरिटेज शहर है, ये भी याद रखिएगा, मान लीजिए कि एग्जाम में पूछा जाता है तो। बाकू भी जैसे जयपुर है ना वर्ल्ड हेरिटेज सिटी, अब उसी तरह से बाकू पहले से ही वर्ल्ड हेरिटेज सिटी था और वहाँ पे मीटिंग हुआ था 2019 में और वहाँ पे सिलेक्ट किया गया इंडिया की तरफ से जयपुर को। इस जयपुर के साथ इजराइल, सॉरी इराक का एक शहर है बेबीलोन, उसको भी जो है दिया गया है World heritage sites का दर्जा। और नेक्स्ट जो मीटिंग होने वाला था 2020 में वो चाइना में होने वाला था, लेकिन अभी वो जो है टेम्पररी हटा दिया, मतलब कि पोस्टपोन कर दिया गया है। अब देखिए कोरोना वायरस के कारण पोस्टपोन किया गया, अब कब कहाँ होता है।
तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, और भी किसी टॉपिक पे वीडियो पाने के लिए कमेंट में बत-, करके बताइए। धन्यवाद।